Everyone, welcome back to my channel Study with Aditi. आज की इस वीडियो में हम Ziegler-Natta polymerization के बारे में पढ़ेंगे, जो कि ऑर्गेनोमेटालिक कंपाउंड जो हमारी बुक है एक इनऑर्गेनिक स्पेशलाइजेशन में पेपर वन एच पी यू के अंडर, उसका एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है एंड नेट के पॉइंट ऑफ व्यू से भी ये इंपॉर्टेंट टॉपिक रहता है, ठीक है। तो इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आप मेरे चैनल में नए हैं then please subscribe my channel and video end तक देखें। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करें और लाइक करें। So let's start the video. If we talk about Ziegler-Natta polymerization, तो इसमें हमारे पास क्या होता है, टाइटेनियम टेट्राक्लोराइड होता है और मेन ग्रुप ऑर्गेनोमेटालिक कंपाउंड यानी कि ट्राई अल्काइल एल्यूमिनियम, ठीक है, एज अ कैटालिस्ट यहाँ पे यूज़ होते हैं, ठीक है। तो आज की इस वीडियो में आपके लिए हैंड रिटन नोट्स रहने वाले हैं, जिसमें मैं पूरा आपको ब्रीफली इस टॉपिक के बारे में, दो मैकेनिज्म हैं उनके बारे में बताऊंगी। तो ये तो आ गया हमारा छोटा सा टॉपिक इंपॉर्टेंट कि हाँ कैटालिस्ट क्या यूज़ होता है Ziegler-Natta में। बट एंड तक देखिएगा, आपको इस वीडियो में पूरे नोट्स प्रोवाइड करवाए जाएंगे जो कि मैंने खुद बनाए हैं। Then अगर मैं इसके मेन पॉइंट्स की बात करूं, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की, तो इसमें आ रहता है कि Ziegler-Natta catalyst जो है वो मिक्सचर होता है। ये तो हमने पढ़ लिया किस चीज़ का, titanium tetrachloride and tri alkyl aluminium का। और ये क्या देता है, हिट्रोजीनियस सस्पेंशन। ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है कि Ziegler-Natta polymerization से हमारे पास हिट्रोजीनियस सस्पेंशन आती है, which polymerizes alkene at low temperature and low pressure. अब Ziegler-Natta polymerization है, ठीक है, तो ठीक है, पॉलीमराइजेशन होगी किसकी, एल्कीन की, at low temperature and pressure. तो इस वीडियो में आपको मैं दोनों मैकेनिज्म डिस्कस करूंगी जिसके थ्रू आपको ये लाइंस भी क्लियर हो जाएंगी थ्योरेटिकल पोर्शन की, ठीक है। तो ये जो कैटालिस्ट यूज़ होता है, ये यूज़ होता है to generate transition metal alkyl species during the reaction and that intermediate generate is used for polymerization process of olefin which are generally in gas phase. तो जो पॉलीमराइजेशन होगी ना ओलिफिन्स की, वो कहाँ पे होगी, generally in gas phase, gas phase में होगी, ठीक है। Ziegler-Natta is heterogeneous and active species, ये हमने पहले ही पढ़ा कि सस्पेंशन भी हिट्रोजीनियस होगी तो ये भी हिट्रोजीनियस और एक्टिव स्पीशीज होता है, ठीक है। And form in situ from titanium tetrachloride and trialkyl aluminium, ठीक है, कि फॉर्म करता है इन सिटू, ठीक है। The polymerization from titanium system produce stereoregular poly propylene, sorry क्या मैंने यहाँ पे लिखा है, मुझे दिख नहीं रहा क्लियर, uh, uh, हाँ, जो भी हमारे पास पॉलीमराइजेशन होगी ना टाइटेनियम सिस्टम के थ्रू और स्टीरियो रेगुलर पॉलीप्रोपाइलीन हमारे पास फॉर्म होगा, उसको हम बोलेंगे आइसोटेटिक या फिर एटेटिक। इस इन जो ये जो टर्म है हमारे पास सिंडियोटेटिक, इन टर्म्स को भी हम डिस्कस करेंगे आगे, ठीक है, depending on the position of C H three group, कि जैसे जैसे C H three group attach होंगे ना हमारी पॉलीमर चेन के साथ, तो वैसे ही हम देखेंगे कि वो आइसोटेटिक है या सिंडायोटेटिक है या एटेटिक है, ठीक है। Now if we talk about isostatic arrangement, तो आइसोटेटिक अरेंजमेंट में क्या होता है कि जब सी एच थ्री ग्रुप जो हैं वो सेम साइड पे लगे होंगे पॉलीमर चेन के, तो वो आइसोटेटिक हो गया। अब सिंडायोटेटिक क्या होता है कि रेगुलर ज्योमेट्री होगी, मतलब एक तरह से ये रेगुलर ही होगी क्योंकि एक जो है वो अबव दी ग्रुप लगा होगा, एक बिलोंग दी, ठीक है, तो बिलो दी सॉरी, तो एक अबव एक बिलो, are क्या है यहाँ पे रिप्रेजेंट कर रहा है सी एच थ्री ग्रुप को, तो ये हमारे पास आ गया सिंडायोटेटिक। अब एटेटिक की बात करें तो इसमें जो है रेगुलरिटी नहीं होगी और मिथाइल ग्रुप चेन के कहीं भी लगा हो सकता है। ये देखिए दो जो है ऊपर की साइड लगे हैं, एक नीचे की साइड, then नीचे की साइड, ठीक है। तो ये तो आपकी आगे बेसिक सी डेफिनेशन और इम्पॉर्टेंट जो टर्म्स या फिर इम्पॉर्टेंट जो पॉइंट्स रहते हैं हमारे Ziegler-Natta polymerization के। अगर हम मैकेनिज्म की बात करें तो मैकेनिज्म इसके टू टाइप्स के हैं। तो सबसे पहले हम पढ़ने वाले हैं Cossee Arlman mechanism, ठीक है। तो इस मैकेनिज्म की अगर हम बात करें तो generation of breaking site on transition metal. सबसे पहले हम क्या करेंगे, ब्रेकिंग साइड की जनरेशन करेंगे ट्रांजिशन मेटल में, ठीक है। तो ये हमारे पास कुछ इस तरह से रहेगा रिएक्शन कि अब देखिए हमारे पास क्या है, ये यहाँ पर ट्राई अल्काइल एल्युमिनियम है प्लस टाइटेनियम टेट्राक्लोराइड है। अब इसमें से जब हम एक क्लोरीन को निकाल देंगे तो हमारे पास वैकेंट साइट्स आ जाएंगी, ठीक है। अब यहाँ पे वैकेंट साइट दो क्यों आ रही हैं, क्योंकि ये हमारे पास कितने एल्यूमिनियम हैं, दो हैं। कितने एल्यूमिनियम के साथ ये रिएक्ट करेगा, दो के साथ, तो हमें दो वैकेंट साइट चाहिए। तो बस मैंने यही यही चीज़ यहाँ पे लिखी है कि दो जो क्लोराइड क्लोरीन यहाँ से निकल गए तो वैकेंट साइट मिल गई, और ये जो क्लोरीन है वो इनके साथ अटैच हो गया, ठीक है। तो यहाँ पर टू आ गया, ये टू यही रिप्रेजेंट कर रहा है, यहाँ पे टू क्लोरीन है। Then एक हमने यहाँ से C H two C H three का ग्रुप निकाल दिया। अब अब जब C H two C H three का एक ग्रुप इस कंपाउंड से निकला तो वो यहाँ के वैकेंट साइड में अटैच हो गया एंड यहाँ पे अटैच हो गया। ये देखिए यहाँ पे कुछ इस तरह से ही अटैच हो गया वैकेंट साइड पे, और एक वैकेंट साइड यहाँ की ऐसे रही। तो ये एक ऑर्गेनोमेटालिक कंपाउंड बन गया। काफ़ी इजी सा रिएक्शन है, बट अगर आपको ये इजीली स्टेप बाय स्टेप समझ आता है तो ठीक है। सबसे पहले हमने जनरेशन की किसकी, ब्रेकिंग साइड की। हमारे पास क्या आ गई, वैकेंट साइट्स आ गई। अब इस वैकेंट साइड में हमने C H two C H three को ज्वाइन कर दिया एक में, और दूसरी वैकेंट साइट हमारे पास वैसे ही रहेगी। अब क्या होगा, Absorption of alkene on the surface of metal alkyl species. जो एल्कीन है, हम यहाँ पे किसकी पॉलीमराइजेशन करवा रहे हैं, एल्कीन की, तो उसकी एब्जॉर्प्शन होगी और वो अटैच कर जाएगा। अब ये जो वैकेंट साइट है यहाँ पे क्या लग जाएगा हमारे पास, ये वाला एल्कीन स्पीशीज लग जाएगा, ठीक है। तो ये देखिए ये यहाँ पे अटैच हो गया इस तरह से। This reaction brings the alkyl group and the alkene in the proper stereochemical arrangement. अब इसकी प्रॉपर स्टीरियोकेमिकल अरेंजमेंट के लिए हमने आगे की फर्दर रिएक्शन को इंक्लूड किया, ठीक है। तो इस तरह से कुछ रिएक्शन होगी जिसमें बॉन्ड्स की ब्रेकेज और फॉर्मेशन होगी, और जब, जब हमारे पास फाइनल प्रोडक्ट बनेगा तो वो कुछ इस तरह से बन जाएगा, ठीक है। The vacant site produce can be occupied by the other molecule, ठीक है। अदर मॉलिक्यूल ने इसको वैकेंट साइट को होल्ड कर लिया, ठीक है। मतलब ये जो आगे की वैकेंट साइट होगी वो भी ऐसे ही होल्ड हो जाएगी, बट ये सारा प्रोसेस तब रुकेगा जब एक टर्मिनेशन स्टेप आएगा by the titanium and alkyl group and this is propose by Cossee by the following step. तो ऐसे ऐसे उन्होंने बताया था कि ये जो प्रोसेस है ना ये कंटिन्यूस है, यहाँ की वैकेंट साइट पे लगेगा, फिर यहाँ वैकेंट साइट होगी, ये सारा प्रोसेस कंटिन्यूसली होता रहेगा, ठीक है। तो इनके मेन स्टेप क्या थे कि carbon carbon bond formation by alkyl migration, ठीक है, one two hydrogen shift forming an alkylene hydride, carbon carbon bond forming step by methylo cyclobutane ring and reductive elimination of product formed, ठीक है। तो ये तो हो गया हमारा एक मैकेनिज्म। अगर हम बात करें दूसरे मैकेनिज्म की, that is proposed carbene mechanism. तो इस मैकेनिज्म में क्या होता है, metal carbene complex formed as intermediate during the reaction on the vacant site of transition metal. कि हमारे पास जो फर्स्ट स्टेप है वो तो थोड़ा इसी टाइप का रहेगा कि हमने वैकेंट साइट को प्रोड्यूस करना है, देन अल्काइल को इंट्रोड्यूस करना है, ठीक है। ये स्टेप आपके पास काफ़ी इजी भी है एंड प्रोडक्ट की तो वैसे ही फॉर्मेशन होगी इसमें भी हमारे पास, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हुआ, हमने वैकेंट साइट की वैकेंट साइट दी और जैसे ही वैकेंट साइट मिली, ये सी एच टू है, यहाँ से एक हाइड्रोजन जब रिमूव होगा, यहाँ डबल बॉन्ड आ जाएगा, एक हाइड्रोजन आ जाएगा और सी एच थ्री, और ये जो हमारे पास अल्काइल ग्रुप है वो यहाँ अटैच हो जाएगा, ठीक है। इसके <clears throat> अटैच होते ही यहाँ पे प्रॉपर ज्योमेट्री बनने शुरू हो जाएगी। यहाँ पे क्या है, हमारे पास ईटा टू बॉन्डिंग है, बट जैसे ही इंटरमीडिएट की फॉर्मेशन होगी हमारे पास यहाँ पर ईटा वन ज्योमेट्री आ जाएगी और ये वैकेंट साइट होगा। एंड सेम जैसे प्रीवियस मैकेनिज्म में हुआ था कि ये वैकेंट साइट जो है वो कंटिन्यूसली ऐसे ही अटैच करती रहेगी, बट एक टर्मिनेशन का स्टेप आएगा। तो यही इसके मेन फीचर्स थे अब मैकेनिज्म के, जो आप लिख सकते हैं एग्जाम में। So I hope you all understand it. Please like, share and subscribe my channel. Thank you.